नमस्कार मेरे किसान भाइयों, किसान साथियों, आज हम एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, जिससे जुड़े हुए किसानों के बहुत सारे सवाल हैं। टॉपिक है किसान साथियों, NPK फर्टिलाइजर, घुलनशील जो हमारे खाद होते हैं उनको हमें अपने गन्ने या किसी और भी फसल पे किस अवस्था में कौन सी ग्रेड का इस्तेमाल करना चाहिए, कितनी मात्रा में इस्तेमाल करना चाहिए, क्या हम इसको किसी टॉनिक जैसे प्लांट ग्रोथ प्रमोटर या हार्मोन के साथ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्या हम इसके साथ फंजीसाइड और इंसेक्टिसाइड भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इस बारे में आज बिल्कुल क्लियर बात करेंगे। कौन सा NPK खाद किस अवस्था में इस्तेमाल करना, उसके बारे में भी बात करेंगे। किसान भाइयों, कोई भी फसल हो, जब हम ज़मीन में खाद डालते हैं और अगर हम साथ में उसके NPK के द्वारा स्प्रे के माध्यम से भी उसको हम अपने पौधे को खाद देते हैं तो निश्चित रूप से हमें बहुत सुंदर रिजल्ट हम मिलते हैं। क्योंकि किसान भाइयों, जड़ों के साथ साथ पौधा पत्तियों से भी अपना भोजन बनाता है। और किसान भाइयों, जहां हम ज़मीन में जब खाद डालते हैं तो हमारा जो खर्च है वो बहुत ज़्यादा होता है। उसकी अपेक्षा अगर हम ऊपर से पत्तियों पे खाद का और टॉनिक का स्प्रे करते हैं तो हमारा खर्च बहुत कम आता है और उसके रिजल्ट भी हमें बहुत अच्छे मिलते हैं। वो चाहे दवाइयाँ हो चाहे खाद हो, अगर हम ज़मीन में डाल लेंगे तो मात्रा दो गुनी से भी ज़्यादा लगेगी और अगर हम स्प्रे के माध्यम से देंगे तो मात्रा बहुत ही कम लगेगी। एक चीज़ हमेशा सावधानी वाली मैं बता देता हूँ किसान भाइयों, जब भी हम स्प्रे करें, चाहे वो टॉनिक हो, फंजीसाइड हो, कीटनाशक हो, मात्रा हमेशा परफेक्ट रहनी चाहिए। जो पानी है वो हमेशा परफेक्ट रहना चाहिए। अगर आप ज़्यादा पानी ले लेंगे तो भी उसकी जो पावर है वो घट जाएगी खाद की या दवाई की। अगर आप कम पानी लेंगे तो वो उसको जलाने का काम करेगा। तो हमेशा बिल्कुल उपयुक्त पानी लेना है और उपयुक्त टंकी लगानी है। वीडियो शुरू करने से पहले ये भी बता दूं किसान भाइयों, हमारा जो एक एकड़ खेत होता है उसमें 15 से 20 लीटर वाली जो टंकी होती है, जो आम सभी किसान इस्तेमाल करते हैं, एक बीघे में दो टंकी लगनी चाहिए। ये स्टैंडर्ड मानक है, यानी कि 20 दूनी 40, 40 लीटर पानी कम से कम एक बीघे खेत में लगना चाहिए। यानी एक एकड़ खेत में पाँच चौक बीस, दो सौ से ढाई सौ लीटर पानी जरूर लगना चाहिए। अब आते हैं किसान भाइयों कि हमें NPK का कौन सा खाद अपनी फसल की शुरुआती अवस्था में देना चाहिए। किसान भाइयों, कोई भी फसल हो, जब वो अपनी वेजिटेटिव ग्रोथ करती है, जब वो जैसे गन्ना हमारा ब्यांत पे चलता है, 30 दिन का जब 35 दिन का गन्ना हो जाता है, जब हमारा गन्ना ब्यांत करता है तो हम उस पर सबसे पहले NPK 19 19 19 का हमें प्रयोग करना चाहिए। किसान भाइयों, मात्रा भी बता देता हूँ, एक एकड़ खेत में एक किलो इसकी मात्रा होनी चाहिए। इसके साथ आप टॉनिक भी मिला सकते हैं, फंजीसाइड भी मिला सकते हैं, इंसेक्टिसाइड भी मिला सकते हैं। अब मेरे किसान भाई कुछ कहेंगे कि खाद के साथ या उसके साथ हमें इंसेक्टिसाइड या फंजीसाइड नहीं मिलाना चाहिए। किसान भाइयों, एक तो खर्च बहुत बढ़ते जा रहे, लेबर बहुत बढ़ती जा रही। ये बिल्कुल सच है कि खाद के साथ इंसेक्टिसाइड, फंजीसाइड लगाना ठीक नहीं है, लेकिन किसान लगाते हैं और रिजल्ट भी आते हैं और जो व्यवहारिक बात है वो ही हमें करनी चाहिए। आप इंसेक्टिसाइड के साथ फंजीसाइड इस्तेमाल करके इसके साथ टॉनिक भी मिला सकते हैं। और अगर आप और सावधानी बरतना चाहते हैं तो थोड़ा सा पहले एक लीटर पानी में ये सारी चीजें थोड़ी थोड़ी मात्रा में, एक एक चम्मच मात्रा में मिला के आप देख लीजिए। अगर घोल नहीं फटता तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी किसान भाइयों। किसान साथियों, बहुत जबरदस्त रिजल्ट मिलेंगे अगर आप 19-19 के साथ कोई भी टॉनिक मिला लेते हैं। टॉनिक पे मैंने कई सारी वीडियो बनाई है, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। आज हमारा विषय केवल यही है कि हमें 19 19 19 या जो हमारे NPK फर्टिलाइजर होते हैं वो कौन सी ग्रेड कब इस्तेमाल करनी। तो सबसे पहली है 19 19 19 हमें इस्तेमाल करनी। अब दूसरी पे आते हैं किसान भाइयों, 30 से 60 दिन ये हमारी पहली स्प्रे लगनी है। अब 60 से जो 90 दिन का समय है उसमें हमें दूसरी स्प्रे लगानी चाहिए। उस समय पे आपको लगानी है NPK बारह इकसठ जीरो। इसके अंदर नाइट्रोजन और फास्फोरस भरपूर मात्रा में रहता है। किसान साथियों, इस समय हमारे पौधे को अगर बारह इकसठ जीरो NPK के रूप में मिल जाता है तो हमारा जो गन्ना है उसकी पत्तियां चौड़ी होंगी, फोटोसिंथेसिस बढ़ेगा, बहुत तेजी से हमारा गन्ना विकास करेगा। इसके साथ भी आप चाहे तो टॉनिक मिला सकते हैं, इसके साथ भी इंसेक्टिसाइड और फंजीसाइड भी मिला सकते हैं। किसान भाइयों, फिर वही कहूंगा, सावधानी रखनी है तो थोड़ा सा घोल एक लीटर पानी में आप थोड़ा थोड़ा सा मिला के देख लीजिए, घोल नहीं फटेगा तो बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। तीसरी जो हमारी स्प्रे है किसान भाइयों वो है 90 से 150 दिन। किसान भाइयों, इस समय आपको जीरो बावन चौंतीस का इस्तेमाल करना चाहिए। इस समय हमारी जो फसल है उसको दो मुख्य पोषक तत्वों की बहुत आवश्यकता पड़ती है। बावन परसेंट इसमें फास्फोरस है और चौंतीस परसेंट इसमें पोटाश होता है किसान भाइयों, जो तने को मजबूत करता है और रोगों से लड़ने की भी शक्ति प्रदान करता है, चमक पैदा करता है गन्ने में और फोटोसिंथेसिस में भी इसका बहुत रोल रहता है। इसके साथ भी अगर आप चाहें तो कोई भी टॉनिक मिला सकते हैं, इंसेक्टिसाइड और फंजीसाइड, वही मात्रा रहेगी किसान भाइयों। एक किलो आपको ये NPK लेना है और किसान साथियों एक एकड़ खेत में कम से कम दस टंकी हमें लगानी चाहिए, तब जाके बहुत अच्छे रिजल्ट हमें मिलते हैं। जो पानी है वो पौधे की गोब तक अंदर चला जाता है। कुछ मेरे किसान भाई केवल एक बीघे में एक टंकी का इस्तेमाल करते हैं, उससे हमारी जो दवाई है उसकी मात्रा हैवी हो जाती है, पत्तियां उसकी सुकुड़ जाएंगी, बट जाएंगी, फायदे की जगह नुकसान होगा। तो दो टंकी हमें एक एकड़ खेत में लगानी चाहिए। और किसान भाइयों, तीन स्प्रे में आप इंसेक्टिसाइड हल्का कोई इसके साथ लगा लेंगे या हल्का टॉनिक लगा लेंगे तो आपको ज़मीन से भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा और पत्तियों से भी अगर आप ये खाद अपने गन्ने को देंगे तो निश्चित रूप से आपका जो गन्ना है उसकी सारी भूख ख़त्म हो जाएगी, उसको जो भी चाहिए वो सारे के सारे तत्व मिल जाएंगे। आप चाहें इसमें टॉनिक भी मिलाइए, बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट इसका आपको मिलेगा।